लंबी गिरावट के बाद भारतीय शेयर बाजार पूरी तरह से रिकवर भी नहीं हुए और बैंक ऑफ अमेरिका की एक रिपोर्ट ने टेंशन बढ़ा दिया। अमेरिकी ब्रोकिंग कंपनी रिपोर्ट में कहा है कि इस साल के अंत तक निफ्टी 15600 के स्तर तक लुढ़क सकता है, यानी मौजूदा स्तर से करीब 2000 पॉइंट की गिरावट। अभी निफ्टी 17700 के ऊपर कारोबार कर रहा है। हालांकि जून के दौरान इसी ब्रोकिंग कंपनी ने साल अंत तक निफ्टी का लक्ष्य 14500 रखा था, वहां से इसको बढ़ाया है। सर, बाजार की तेजी पे भरोसा क्यों नहीं बन पा रहा है?
<clears throat> हाँ, पहले एक क्रिप्टो के मामले में एक छोटी सी जानकारी और दें, जिस आंकड़े का हम जिक्र कर रहे थे कि भारत में आ, 2021 में ये यूनाइटेड नेशंस की बॉडी की रिपोर्ट है जो बताती है कि भारत में करीब सात दशमलव तीन फीसदी पॉपुलेशन के पास पास टोटल पॉपुलेशन में सात दशमलव तीन फीसदी पॉपुलेशन के पास क्रिप्टो करेंसी मौजूद थी। इसके बाद इससे इसके बाद जिन देश इससे पहले जो देश आते हैं इस सूची में, उसमें यूक्रेन हम हमें मिलता है, रशिया है, वेनेजुएला है, सिंगापुर है, केनिया है और यूएसए है। यानी दुनिया की जो टॉप कंट्रीज़ हैं जहां बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसीज की होल्डिंग थी उनमें भारत शामिल था। आप समझ सकते हैं कि अगर क्रिप्टो एक्सचेंजेस डूब रहे हैं तो कितने बड़े लोगों को इसका नुकसान हुआ था। हम वापस स्टॉक मार्केट पर लौट के आते हैं। स्टॉक मार्केट में जैसा हमने शुरुआत में अपनी चर्चा में कहा कि दुनिया में अब दो महत्वपूर्ण खेमे बन चुके हैं। एक खेमा ये मान रहा है कि महंगाई को रोकने के लिए बैंकों बैंकों को सख्ती करते रहना चाहिए। दूसरों का कहना यह है कि महंगाई अपने आप नीचे आ जाएगी, मंदी नहीं आने देना चाहिए। और मार्केट इन दोनों चीज़ों के बीच झूल रहा है। बोफा के आ, बोफा का, का बैंक ऑफ अमेरिका का जो आकलन हमारे सामने आया वो बाजार में जो मौजूदा सेंटिमेंट है उससे बिल्कुल अलग है। बाजार में हमें ये पता चल रहा है कि विदेशी निवेशक आ रहे हैं, हालांकि विदेशी निवेशकों के आने के बाद भी रुपए में गिरावट हमें दिखाई दे रही है। भारत के खुदरा निवेशक भी हालांकि बिकवाली के मोड में थे, म्यूचुअल फंड अब धीमे धीमे वापस लौटने की संभावना दिखाई दे रही। इस बीच में अंतर्राष्ट्रीय बैंकर से मान रहे हैं कि भारतीय शेयर बाजार में भी गिरावट रहेगी। गिरावट ना भी रहे पर बाजार वॉलेटाइल है, बाजार हिचकोले खाएगा, दोनों तरफ साइडवेज मूव करेगा और ऐसे बाजार में सतर्क रहने की ज़रूरत है। कई सारी कंपनियों में आने वाले समय में वैल्यूएशन के इश्यूज भी आएंगे, हमें दिखाई दे रहा है, है दूसरी चीज़ ये कि भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए आने वाली अगली दो तिमाही इस बात पर निर्भर करेंगी कि भारत में महंगाई की स्थिति क्या रहने वाली है और रुपए की गिरावट के कारण कच्चे माल की कीमतों में कितनी कितनी बढ़ोतरी या कमी हो सकती है। क्योंकि अगर कच्चे तेल की कीमतें अंतर्राष्ट्रीय बाजार में फिर सौ डॉलर के ऊपर निकली और लंबे समय तक बनी रही और ये माना गया दुनिया में कि मंदी नहीं आएगी, तो वैसे तो अच्छी खबर है हमारे लिए कि मंदी की संभावना कम है, लेकिन उसके कारण कमोडिटीज़ की कीमतों में तेजी वापस लौट सकती है।
बनी रहेगी बिल्कुल।
अगर वापस लौटती है कमोडिटी की कीमतों में तेजी तो उसका असर हमें फिर कंपनियों की बैलेंस शीट पर दिखाई देगा। और यही वजह है कि सरकार के इतने प्रयासों के बाद भी चार एफएमसीजी कंपनियों के बयान आज अखबार में छपे हैं और चारों ने कहा है कि वो अपनी कीमतों में बढ़ोतरी का क्रम लगातार जारी रखेंगी। यानी जो उपभोक्ता उत्पाद बनाने वाली कंपनियां हैं वो कीमतों में लगातार आने वाले समय में बढ़ोतरी जारी रखेंगी, क्योंकि उनको लगता है कि उनकी लागतें, कच्चे माल की लागत बहुत ज़्यादा है और उपभोक्ता उत्पादों की कीमतें भी उतनी नहीं बढ़ी हैं।